बच्चो अब हम बात करते हैं वनसंसाधन के विशय में वनसंसाधन हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है यदि हम प्राचीन धर्मगरंथों में जाए या प्राचीन आदी काल से ही यदि हम मनुश्यों की जो इस्थिती थी तब से लेकर वर्तमान समय तक बात करें तो हम दे भोजन की बात करें और शदियों की बात करें सब कुछ तो हमें वनों से प्राप्त होता है हम जलवायू की भी बात करते हैं तो जलवायू में भी हम देखते हैं वनों से ही मेग बन रहे हैं और मेग से बारिश हो रही है और बारिश से हम अपनी क्रिशी का कारिय कर रहे हैं और अनप्राप्त कर रहे हैं अपने खाद्याने की आपूर्ती कर रहे हैं हमने आज तक जो अपने इतना अधिक विकास कर लिया है जिसे हम कहते हैं कि हम आज विक्सित अर्थव्यवस्था के रूप में हैं तो यह अर्थव्यवस्था भी विक्सित अर्थव्यवस्था का ज में जीवन तो आधार ये प्रदान कर ही रहे हैं, रहने के लिए एक छट तो दे ही रहे हैं, और जीने के लिए भोजन की आपुरती कर रहे हैं, और हम यह कहते हैं, वनोपर ही डिपेंड है बादलों का बनना, बहुत महत्तपुर्ण भूमी का इनकी होती है, तो बारिश भी पीने के लिए पानी भी हमें इससे ही मिल रहा है और साथ ही साथ हमारी विक्सिर तर्थ विवस्था कि जो नीव जिन्हें हम आजी से हम अध्योगी करन कह रहे हैं तो ये उद्योगों का जो कच्चा माल है ये भी हमें इन ही वन से प्राप्त हो रहा है तो आप अंदाजा से लेकर हम जितना भी आगे बढ़ जाएं तो हम पूरी तरह से इन वनों पर ही डिपेंड है इस वन संसाधन पर ही डिपेंड है और इसी लिए तो प्राचीन समय में किसी ने कहा है कि वन जो है वो मनुश्यों का पालना है ये ये तो एकदम सत्य बात है कि ये हमारे पालने के रूप में है अब हम बात करते हैं कि जो भारत देश है हमारा ये पूरी वन संसाधनों के दिष्टी कोर्ट से बहुत ही धनी हैं चाहे हम अपने हिमाले पर्वती छेतर की बात करें पूर्वी और पशमी तटी छेतरों की की बात करें हर छेत्र में हम देखते हैं कि जो वन है उसकी विविद्ध अलग-अलग प्रकार की विराइटियां अलग-अलग किस्मों के जो वन है हमें मिलते हैं हम बात करते हैं इनके प्रकारों पर कि कौन-कौन से प्रकार हमें भारत देश में मिलते हैं तो पहला हम देखत है उष्ण कटिबंधी सदापढणिवन बच्चों नाम से इस पस्ठ है उष्ण कटिबंधी सदापढणिवन जो जिस छेत्र में बहुत अधिक बारिश भी हो रही ए अच्छी वर्शा होती है तापमान भी अच्छा है और जिन छेत्रों के जो व्रिक्ष हैं जिनिस्थानों कि जो व्रिक्ष हैं इस जलवाईू के कारण सदा हरे भरे होते हैं कभी भी अपनी पत्तिया नीचे नहीं गिराते तो हम इन्हें उष्ण कटी बंधी सदा पर नीवन कहते हैं अब यह कहां पर मिलते हैं तो जब हम विश्व में देखें तब हम अपने विश्व में जो विश इतने घने वन मिलते हैं कि वहां पर आपका प्रवेश करपाना बहुत मुश्किल होता है दुरगम होता है तो कुछ-कुछ जो यह उष्ण कटी बंधी सदा पर नीवन है उसकी जो किस्म है यह विश्वत रेखी वनों से मिलती जुलती है हालां कि यह उतनी घनी उतना घना वनाच्छादन नहीं होता लेकिन हां हम यह कह सकते हैं कि बहुत ही घना वनाच्छादन होता है तो हम देखते हैं कि ऐसे छेत्र जहां पर परियाप्त वर्षा हो रही है परियाप्त वर्षा मतलब लगभग 200 cm और इससे अधिक और इन छेत्रों में जो व्रिक्षों की उच तदिक वर्षा के कारण लगभग 50 मिटर और उससे भी कहीं कहीं पर हमें अधिक देखने को मिलती है जब हम सदा पढणिवनों की बात करेंगे तो यह सदा पढणिवन हमें उनहीं छेत्रों में मिलते हैं जहां पर 200 cm से अधिक वर्षा होती है हमारे भारत में यह आपके पश पशिमी घाट के जो पशिम धाल है जब हम पशिमी घाट के पशिमी धाल की बात करते हैं तो हमें पता है कि जो पशिमी धाल है उधर वर्षाधिक होती है और जो पुर्वी धाल वाला जो छेत्र है वो वरिष्टी चाया छेत्र में आ जाता है इसलिए हम कह रहे हैं पशिम गाट का पशिमी ढाल इसके साथ ही साथ हमारा जो पूरा उत्तर पूर्वी परवती प्रदेश है जहां पर पूर्वोत्तर राजी की जब हम बात करते हैं उन छेत्रों में और हमारे अंदमान निकोबार्द्वीप समूंग इन सभी छेत्रों में हमें उष्नकटी बंधी सदा पढ़नीवन मिलते हैं यहां की जो वनस्पतियां हैं वो बहुत अधिक विवित्ता और अधिक्ता वाली होती हैं विवित्ता और अधिक्ता इनकी प्रमुख विशेषता होती है मतलब यहां पर अलग-अलग किस्म की वनस्पतियां मिलेंगी और बहुत जादा सगहन वनस् पती मिलती है वो काले रंकी और बहुत कठोर होती है यहां पर हम देखेंगे सदा पढ़नी वन है तो लताओं और जाडियों के कारण यह वन जो है वो दुर्गम होता है मतलब यहां पर आसानी से प्रवेश नहीं किया जा सकता और इसी कारण यहां पर किसमे बहुत अधीक है लेकिन उसकी अपेक्षा उसका जो उतना अधीक उप्योग है वो यहां पर नहीं हो पाता जब हम मुख्यवनों की बात करें तो देखते हैं रबड है महोगिनी है एबोनी है ताड है आबनूस है और बास यहां के प्रमुख वरिक्ष हैं यहां की जो लकडिया है वो प्रम प्लाइवूड बनाने में इनका प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है चुकि हमने बात की थी कि यह जो वनस्पती छेत्र होते हैं यह भूमध रेखिय वन छेत्र की ही भाती होती हैं लेकिन उनकी तुलना में यह कम घने होते हैं और व्रिक्षों की उचाई भी आप इनकी वर्षावाले छेत्र वहाँ पर यह सदा परनी वन मिलते हैं लेकिन जहां पर भी बारिष की मात्रव एक होती जाती है तो वहां पर हमें अर्थ सदा बहर मन हम कह सकते हैं यह सरह मिलता है अब दूसरा देखते हैं मानसुनी वन, मानसुनी वन जो है वो भारत के विसिस्ट वन हम कह सकते हैं और इसका जो विस्तार है वो लगभग पूरे भारत में हमें फैला हुआ मिलता है, ये लगभग 75 cm जीन छेत्रों में वर्षा होती है, 75 cm से लेकर 200 cm तक के वर्षा वाले छे निदेखते हैं , ये जो वन होते हैं वे विशेश यूप सेच कि हम मानसुनी कह रहे हैं, तो मानसून मतलब मौसम के अनुसार जब शुष्क मौसम होता है जब बारिश नहीं होती है तो उस विशेश मौसम में ये जो पतिय, वो अपनी पत्तियों को पहले ही गिरा देते ह और इसलिए हम इन्हें उष्णकटी बंधी पढण पाती वन भी कहते हैं आर्थिक द्रिश्टी से जब हम बात करते हैं तो यह वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं यहां पर बहुत अच्छी किस्म के व्रिक्ष पाये जाते हैं जिनकी लकडियां जो हैं वो काफी उप उपयोग में लाई जाती हैं और चुकी उपयोगी इसलिए भी हैं कि यह उष्णकटी बंधी सदा पढणी वन की भाती यह जो छेत्र है वो दुर्गम नहीं होते या बहुत अधिक सघन नहीं होते इन वनों में हम आसानी से प्रवेश कर सकते हैं और इनके जो वन उत्पा पाती मानसुनी वन जब हम आद्र मानसुनी वन कह रहे हैं मतलब वहाँ पर की जलवायू हमें आद्र मेल रही है यह जो वन है यही आपको पढण पाती और पज़ड वन भी कहलाते हैं क्योंकि यहां पर यहां इन छेत्रों में हम देखेंगे जो ग्रिश्मरीतू के ठीक प पतियां हैं यह अपनी पतियों को गिरा देते हैं और इसलिए हम इन्हें क्या कह रहे हैं पढण पाती वन यहां के व्रिक्षों की उचाई तीस से चालिस मीटर तक होती है और हमने पहले भी बात की है कि सदा पढण वनों की भाती बहुत अधिक सघन नहीं होते नहीं यहा हमारे सुगम्य हैं जाने की योग्य हैं इसलिए आर्थिक द्रिस्टी कोड से यह वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं चुकि हम आद्र छेत्र की बात कर रहे हैं तो यह वन 100-200 cm वर्षा वाले छेत्रों में मिलते हैं यह भारत की हम बात करें तो यह वन गंगा की नि मैदान हैं वहाँ पर पाए जाते हैं मतलब आपका 36 गड़ हो गया हम पुर्वी उत्तर प्रदेश की बात करते हैं ओडिसा हो गया आंध्र प्रदेश है महारास्थ है करनाटक की हम बात करें या केरल यह सभी छेत्रों में हमें आद्रमान सुनीवन देखने को मिलते हैं यह यहां के जो प्रमुख वरिक्ष जो हैं साल, सागौन है, आवला है, नीम, आम और चंदन यहां पर विशेश रूप से मिलते हैं और साथ ही साथ अन्य वरिक्ष में हम देखें यह वनस्पतियों में तो गुलर है, जामुन है, रीठा है, बेर, पलास यह सभी हमें मिलते हैं सागौन लकडी से तो हम सभी परिचित हैं, क्योंकि यह फरनीचर बनाने के लिए बहुत ही उपयोगी होती है और चंदन की लकडी भी हमें पता है, क्योंकि यह बहुत ही सुगंधित होती है, तो यह जो छेत्र होते हैं, यह आर्थिक दिस्टी कोर्ड से बहुत ही फिर हम इसका दूसर प्रकार देखते हैं शुष्क-मानसुनी वन ये शुष्क-पर्णपाती-मानसुनीवन ये वन जो होते हैं ये ग्रिश्मरितु के आरम से ही अपनी जहां पर कृषी भूमी का विकास किया जाना होता है ऐसे छेत्रों में इन वनों को काटा भी गया है यह वन हम यहां पर वर्षा की बात करें तो लगभग 50 से 100 cm वर्षा वाले छेत्रों में इस प्रकार के वन हमें मिलते हैं ऐसे वन हम आद्रमानसुनी वन की जब बात कर रहे थे तो यह हमें पूर्वी छेत्र में तो जहां पर भी आपको आद्रमानसुनी वन मिलते हैं उसके पशिमी भाग में या पशिम की और यह वन जो है वो पाये जाते हैं क्योंकि हम देखते हैं यहां वर्षा की मात्रा जो है वो पूर्व से पशिम की और कम होती जाती है पूर्व की तरफ जो है वो वर्षा की मात्रा कम होती जाती है जब घाट या पशिमी तटी भाग को देखते हैं तो इसका पूर्वी भाग जो है वहाँ पर बहुत अधिक वर्षा होती है और जैसे हम इसके पूर्वी ढाल के सहारे जाते हैं तो देखते हैं वर्षा की मात्र जो है वो क्रमशा कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर वरिष्टी छाया छेत्र होता है यह जो वन है यह आपके पंजाब, हरियाना, पुर्वी राजस्थान, दक्षणी, उत्तर प्रदेश की हम बात करें या आपका पशिमी, मध्य प्रदेश, महाराष्ट, करनाटक और गुज तो पंजाब, हरियाना, यह छेत्र ऐसा है कि जैसे ही बंगाल की खाड़ी वाला मानसुन जो है आगे बढ़ता है तो यह जैसे जैसे पूर्व से पशिम की तरब बढ़ता जाता है तो यहाँ पर भी बारिष की जो मात्रा है वो कम होती जाती है इसलिए यह जो शुश्क प हुआ है शीशम जो है वो प्रमुख व्रिक्ष है और अन्य व्रिक्ष में भी हम देखते हैं रीठा है बेर, खजूर और अमलता और नीम प्रमुख रूप से पाए जाते हैं फिर तीसरा वरगी करण हम देखते हैं मरुस्थल इवन नाम से इस पस्ठ हो रहा है यह भारत की उन छेत्रों में हमें मिलेंगे जहां मरुस्थल होगा जहां बारिश की मात्रा बहुत कम होगी और इससे भी आप बहुत अच्छी तरह परिजित हैं कि हमारे भारत में मरुस्थल कहां पर है विशाल थार का मरुस्थल हमारे राजस्थान में यह हम यह कह सकते हैं इस टाइ क्योंकि इन इस टाइप के जो वन होते हैं यहां पर हम देखेंगे कि वर्षा की कमी हो जाती है इसलिए यहां पर वर्षा की कमी के कारण जो वहां के व्रिक्ष है वो पत्यां वहां पर हमें पत्यां जो है वो बहुत कम मिलेंगी और छोटी मिलेंगी और साथ ही साथ काटेद साध हैं. ये हमें प्रमुक रूप से पंजाब राजस्थान जब मध्य प्रदेश और ये तीनों ही जो छेत्र है प्रमुक रूप से राजस्थान कर में देखेंगे तो राजस्थान का भी पंश्च मिरूद की जオ, बनी जो अuldन ुआ प्रमुख वरिक्ष हैं आपके बबुल, नागफनी, रामबास या खेजडा, खैर, खजूर यह जो हैं प्रमुख वरिक्ष हैं और इनका प्रयोक इंधन की लकडी के रूप में प्रमुख रूप से किया जाता है और खजूर को हम देखते हैं कि खजूर से गुड़ बनाया जाता है अब चौथा प्रकार है आपका डेल्टाईवन जब हम डेल्टाईवन की बात करेंगे यह भी नाम से सपस्ट हो रहा है डेल्टाई छेत्रों में हमें देखने को मिलता है चाहे हम अपने गंगा, यमुना, महानदी, कृष्णा, कावेरी यह सभी जो नदियां हैं जो इनके डेल्टाई छेत्रे हैं दल्दली भूमी वाले भाग होते हैं वहाँ पर हमें डेल्टाईवन पाए जाते हैं और यहाँ पर प्रमुक रूप से मैंग्रो वनस पतियां जो हैं वो देखने को मिलती हैं इसलिए हम इसे मैंग्रो या फिर ज्वारी वन भी कहते हैं इन वनों की जो लकडियां हैं यह हम अधिकतर आर्थिक द्रिष्टे से यदि हम बात करें तो यह नाओ बनाने के काम आती हैं अगला हमारा वर्गी करण है परवती वन तो हम देखते हैं जैसे जैसे हम परवतों में उचाई की और बढ़ते जाएंगे तो परवतों में भी अंतर आते जाते हैं तो हम परवती छेत्री की परवती छेत्री के निचले हिस्से से लेकर उपरी हिस्से तक की बात करें तो वहां पर हमें उश्नकटी बंधी से लेकर अलपाइन तक की वनस्पतियां मिलती हैं और इसे हम आगे तालिका से देखते हैं कि हमारे हमारे भ हिमालय के पर्वतों पर अलग अलग उचाई पर अलग प्रकार के वन हमको में देखने बंदी से लेकरल फान्पतिय। करम कों से होंगे और प्रमुठ वरिक्ष कौन से मिलें इस पर हम बात कर ले ते। इस तालिका से आपको इस पस्ठ हो रहा होगा उचाई जहां पर शुन्य से लेकर 1200 मिटर तक है वहां पर उष्ण कटी बंधी सदाप्रणी वन और प्रमुक विक्ष उनवनों में दालचीनी, चंदन, हैर, सेमल, लारेल, साल और सार्जु जहां पर 1200 से 2400 मिटर की उचाई मिल हैं और इसमें प्रमुक विक्ष होते हैं जो सदाहरित बाज, चेस्टनट, चीड, लताएं और अलग-अलग टाइप की जो जाडियां और बास के विक्ष फिर 2400 से 3600 मिटर की उचाई पर जाने पर हमें अलपाइन वनस्पती और शितोष नकटी बंधी वन मिलेंगी इसके निचले भाग पर चौड़ी पत्ती वाले ओक, लारेल, बर्च और एल्डर मिलते हैं और इससे अधिक उचाई पर जाने पर सिल्वर फर, पाइन, स्प्रूस और और अधिक उचाई में हम जाएंगे तो शंकुधारी वन हमें देखने को मिलेंगे 3600 से 4800 मिटर की उचाई पर उचल पाइन वन मिलते हैं और इसमें प्रमुक वरिक्ष हैं, शंकुधारी वरिक्ष, जो पाइन हैं, स्प्रूस और फर, इस टाइप के वरिक्ष हमें मिलेंगे और 4800 मिटर से अधिक की उचाई में जाने पर हमें किसी भी प्रकार की कोई व्रिक्ष नहीं मिलेंगे क्योंकि ये हीम रेखा से उपर आ जाता है जहां पर हमेशा बर्फ आच्छादित या ये छेत्र बर्ख से ढखा हुआ रहता है भारत में वनों का वित्रण देखते हैं हमारे भारत में 752.3 लाख हेक्टेर भूमी जो की 19.47 प्रतिशत है इतने छेत्र पर वनों का विस्तार है और प्रतिव्यक्ति वनों का जो औसत है ये हमें यहाँ पर 0.2 हेक्टेर मिलता है और वनों का वित्रण भारत में बहुत आसमान है यदि हम प्रादेशिक वनों के वित्रण की बात करेंगे तो इसे प्रमुक्त चार वर्गों में हम विभाजित कर सकते हैं जैसे आपको तालिका से स्पस्ट हो रहा होगा पहला है परियाप्त बन भूमी वाले राजिये नमबर टू है आवशक्ता के अनुरूप बन वाले राजिये और नमबर थ्री आवशक्ता से कम बन वाले राजिये और नमबर फोर है अल्प बन भूमी वाले राजिये तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं परियाप्त बन राजी आते हैं जहां पर कुल भूमी में 50 प्रतिशत से अधिक वनों का विस्तार मिलता है इसमें हमारा द्वीब समू जिसमें अंडमार निकोबार द्वीब समू है यहां वनों का प्रतिशत 86.2% पुर्वोत्तर राज्यों में मडिपूर 67.5% अरुनाचल प्रदेश 61.9% त शामिली नंबर टू जो इसका क्लासिफिकेशन है उसमें हम देख रहे हैं आवश्यक्ता की अनुरूप वनवाले राज्ये हमारे परियावरण को संतुलित बनाए रखने के लिए कुल भूमी के लगभग 30% छेत्र पर वनों का होना बहुत आवश्यक है और भारत में 30% से 50 प्रतिशत बन भूमी वाले राज्यों के अंतरगत हमारा च्छतिसगड़ है 46% मेघालय 41.1% दादर और नगरहवेली 41.2% असम 39.1% हिमाचल प्रदेश 38.1% उडिशा 38.3% सिक्किम 36.3% और मध्य प्रदेश 35.1% इसके अंतरगत शामिल है तीसरा आपका वर्गी करण है आवश्यक्ता से कम वन वाले राज्यों जहां पर 30% से भी कम भूमी छेत्र पर वन का विस्तार मिलता है इसमें लगभग 20% से 30% वाली जो वन भूमी वाले छेत्र है वो शामिल है जिसमें केरल है 28.9% गोवा और दमन दिव में 26.1% आंतरप् परसेंट और महाराष्ट शामिल है जहां पर 20.8% वन भूमी का विस्तार है चौथा वर्गी करण है अल्प वन भूमी वाले राज्ये इसके अंतरगर्त उत्तरप्रदेश है जहां पर 17.4% नागालेंड तमिल नाडू और बिहार में 16.8% पश्यम बंगाल 13.5% गुजराट 10.0% जम्मु कश्मीर 9.4% और राजस्थान 9% पंजाब 5.2% और हरियाना शामिल है जहां पर 3.1% भूमी परवनों का विस्तार है देश के लगभग 50% जो वन है वो प्रायदिपी पठार और पहाडियों के अंतरगर्त मिलते हैं और 20% जो वन है वो हिमालय के परवती जो वन है उनका विस्तार हमारे पुर्वी घाट और तटी प्रदेशों में है और 10.5% वन जो है वो पश्मी घाट और तटी प्रदेश में और बचा हुआ 7.5% जो है वो उत्तरी मैदान में विस्त्रित हैं अब हम अपने भारत देश में जो वन संसाधन है इसकी प्रमुक समस्याएं देखते हैं कि कौन-कौन सी समस्याएं तो प्रमुकता से यदि हम बात करें तो ये जो पांच समस्याएं हैं पहला आपका व्रिक्षों की अंधा धुन कटाई फिर वनों में आग लग जाना वनों के छेत्रफल में लगातार कमी होना परियावरण असंतुलन और अन्य समस्याएं जैसे मानों के स्वास्थ्यों औ अन्धाधुन कटाई आपको पता है जैसे जैसे हमें स्वतंत्रता प्राप्ति के बात से ही हम बात करते हैं तो हम लगातार लगातार विकास की बात कर रहे हैं और विकास का मतलब है हमारा नगरी करण और ओद्योगी करण तो नगरी करण हो रहा है इसका मतलब कि बड़े- अभी के कारण हम क्या कर रहे हैं वनों को साफ करते जा रहे हैं वनों की अंधाधून कटाई करते जा रहे हैं और ग्रामीर छेत्रों में भी हम ये समस्या भी देख रहे हैं कि पक्के भवन ये पक्के मकान जो है उनके निर्माड के चक्कर में हम वहां पर भी जो बन छेत्र म पिहीन हमें देखने को मिलती है और ये अभी आज हमारी वर्तमान की एक गंभीर समस्या है जिस पर सब को चिंतन करना जो है वो बहुत आवश्यक हो जाता है दूसरा देखते हैं हम वनों में आग लगना चुकि ये दोनों तरीके से होता है या दोनों कारणों से होता है प्रा प्राकृतिक करण की बात कर रहे हैं तो हमें पता है कि जो लगातार ग्लोबल वार्मिंग या वैश्विक तापन की समस्या बढ़ रही है और इससे शुश्कता आरी फिर हम देखते हैं वनों के छेत्रफल में कमी अभी हमने बात की थी कि क्रिशी भूमी का जो विस्तार है है ना इसके करण और उद्योगों के विस्तार के करण लगातार उद्योगों के स्थापित होने के करण और आवासी इस्थान इनके बढ़ने के करण वनों के जो छेत्रफल हैं उनमें लगातार कमी आती जा रही है क्योंकि हम वनों को ही साफ करके इन सभी का निर्माड कर र उसके 33 प्रतिशत हिस्से पर या 33 प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए लेकिन जब हम भारत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे भारत में लगभग 22.9 प्रतिशत भुभाग पर ही वन है और वनों की कमी के ही कारण वायू मंडल में गैसों का संतुलन बिगड़ गया ह है और यह हमारी जो ओजोन परत है उसके छै के रूप में हम देख रहे हैं और साथ ही साथ ग्लोबल वार्मी की समस्या के रूप में यह सामने आ रही है अब इसके अलावा अन्य समस्याओं में हम देखते हैं वनों की कमी के कारण और द्योगिक प्रदूशन भी तेजी से बढ़ता जा रहा है अगर हम वन लगाएंगे तो यह उन उद्योगों से होने वाले जो प्रदूशन है दूश्री गैसे जो उसमें से निकल रही है उसको यह अपने में आप्जर्व कर लेंगे और हमें अच्छी गैसे जो हैं वो देंगे और परियावरण में एक बैलेंस की स्थिती हो रही है इसलिए वाश्पी करण संबंधी समस्या बारिश के अनियमित्ता की समस्या जिसके कारण कहीं सूखा और कहीं बाढ यह वाली जो समस्या है यह भी उभर कर आ रही है तो यह हो गई हमारे परियावरण संबंधी समस्याएं अब हम यह देखते हैं कि इस से जादा मात्रा में अधिक से अधिक व्रिक्षा रोपन का कारिक्रम चलाएं व्रिक्ष लगाएं जितने व्रिक्ष हम काटते हैं उससे 10 गुना हम व्रिक्ष लगाएं वनों की कटाई पर रोक लगाई जाए जो हम विकास की आड में विकास की बात करके अंधा धुन व्रिक से हमें बचाना चाहिए तो इसके लिए जो भी प्राकृतिक और मानुवी कारण जिम्मेदार हैं उन पर हम रोक लगा सकते हैं या उनकी आवरित्ती हम जो है कम कर सकते हैं परिवहन मार्गों का विकास करके वानिकी कारिकरम विभिन्य प्रकार के शाषन के द्वारा वानिकी कारिकरम चला कर हम बनों का विकास कर सकते हैं और सबसे आवश्यक और अनिवार ये बात हम कहते हैं कि वन्स अंडरक्षन के प्रती लोगों में जागरूकता का होना अति आवशक है क्योंकि जब तक आप और हम जागरूक नहीं होंगे तब तक कोई भी अशाशन के द्वारा जो कारिक्रम चलाए जाते हैं, या लोगों के द्वारा जो कारिक्रम चलाए जाते हैं, उसकी सफलता पूर्णतह आप और हम पर डिपेंड करती है, जब तक हम जागू नहीं होंगे, तब तक हम वन संसाधुनों का या वनों का संरक्षन नहीं कर सकते, तो आप और हम जागू ज्यादा से ज्यादा वन लगाएं वनों की कटाई पर रोक लगाएं जिससे हम अपने परियावरण में एक अच्छा संतुलन जो है वो इस्थापित कर पाएं